तो आज की इस धमाकेदार वीडियो में आप सभी का स्वागत रहने वाला है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर आज हम बात करेंगे कि नॉन रिटर्न पॉलिसी वाले प्रोडक्ट को कैसे रिटर्न करेंगे। तो यहाँ पर बताया जाएगा product has not return policy allotted. जो आते हैं प्रोडक्ट उसके अंदर हम भी प्रोडक्ट को रिटर्न कर सकते हैं और उसके ऊपर रिफंड भी ले सकते हैं। यस, इसके ऊपर रिफंड लिया जा सकता है, बट इसके कई रीज़न हो सकते हैं कि किस रीज़न के आधार पर आप रिफंड ले सकते हैं। एंड यहाँ पर flipkart से हमने यहाँ पर अच्छे से बात की, बात करने पर जो वहाँ से मेन पॉइंट हमारे पास निकल कर आए हैं उसकी मदद से हम रिफंड ले सकते हैं। पहले अभी फिलहाल जितनी मर्जी पॉलिसीज में बदलाव हो जाए, बट ऐसा नहीं है कि आपके पैसों के साथ खिलवाड़ हो जाए। नहीं, आपके पैसे भी सुरक्षित रखे जाते हैं, बट आपको उनको कैसे हासिल करना है, कैसे अपने रिवर्स करवाना है, किस प्रकार आपको रिफंड जनरेट करवाना है या रिप्लेसमेंट करवानी है, वो आपको नहीं पता होता है, जिसके कारण आप यहाँ पर निराश हो जाते हैं एंड अपना पैसा यहाँ पर छोड़ देते हैं। तो सोचते हैं कि जाने दीजिए क्या होगा, 100, 200, 300, 1000 क्या होगा, कुछ नहीं होगा। बट फिर भी हम ऐसा नहीं होने देंगे, क्योंकि हम जब तक हैं आपका पैसा सेफ रहेगा। तो यहाँ पर आपको समझने की बात यह है, सबसे पहले आपको कोई प्रोडक्ट ऐसा लेना है जिसके पर यहाँ पर नॉन रिटर्न पॉलिसी हो। तो जैसे कि ये यहाँ पर मैं आपको प्रोडक्ट दिखा देता हूँ, जैसे कि ये रहा, ये वाला जो मोबाइल है, पहले इसके ऊपर क्या होता था, पहले जो भी कोई प्रोडक्ट हो उसके ऊपर हमको मिलती थी पॉलिसी, रिटर्न पॉलिसी। बट जैसे जैसे flipkart एडवांस हो गया उसी के साथ यहाँ पर उन्होंने क्या कर दिया, चेंजेस। अब चेंजेस क्या है, जैसे कि यहाँ पर देखिए नो रिटर्न अलॉटेड, जैसे कि यहाँ पर मैं इसको मार्क करने की कोशिश करूँगा तो आप देखेंगे कि यहाँ पर जैसे कि मैंने मार्क किया है, तो फ्रेंड यहाँ पर यहाँ पर नो रिलेटेड अलॉटेड, तो यहाँ पर इन्होंने बताया है कि ये प्रोडक्ट वापसी के योग्य नहीं है, तो बट आप यहाँ पर इसको रिटर्न कर सकते हैं। अब इसको करना क्या है, जैसे कि यहाँ पर सिंपली आपको इस वाले सेक्शन के ऊपर क्लिक करना है, तो यहाँ पर आपको और भी यहाँ पर अच्छे से पता लग जाएगा कि यहाँ पर इन्होंने और भी कोई चीज़ें बताई हैं। तो यहाँ पर पहली बात बता रखी है कि this product can not be returned, and यहाँ पर नीचे बताया जा चुका है कि फॉर एनी रीज़न जो भी आपका कोई सुझाव है या आपको कोई शिकायत है तो यहाँ पर हमसे कांटेक्ट करें। यहाँ पर किससे कांटेक्ट करें, कांटेक्ट कस्टमर केयर, जो यहाँ पर हेल्पलाइन बना रखी है उसके ही ऊपर कांटेक्ट करना है। अब आपको कांटेक्ट कैसे करना है ये भी आपको पता होना चाहिए। यहाँ पर बोला है आपको एक और नीचे आपको यहाँ पर ध्यान देनी होती है। यहाँ पर नीचे बताया check out our return policy, ये आपको हमेशा ध्यान रखनी होती है कि आपको कोई प्रोडक्ट लेने से पहले उसकी पॉलिसी के बारे में अच्छे से पता होना। चलो आपको यहाँ पर ये भी पता लग गया, आप यहाँ पर कस्टमर कैसे कांटेक्ट कैसे करेंगे। तो करने के लिए यहाँ पर आपको अकाउंट के सेक्शन में क्लिक करना होगा। एंड यहाँ पर मैं आपको मेन पॉइंट बताना चाहता हूँ कि आपको प्रोडक्ट को रिटर्न करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना होता, आपको कोई रिटर्न का ऑप्शन तो नहीं मिलेगा, ये तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। बट आपको आपको अपनी तरफ से रिटर्न रिक्वेस्ट नहीं करेक्ट कर पाएंगे, बट हाँ आपका कस्टमर केयर जो होता है कांटेक्ट करेंगे। जब हम यहाँ पर जैसे कि आप बता रहे हैं किस प्रकार करना है, आपको उनको यहाँ पर कांटेक्ट जब हो जाएगा तो उनको बताना है कि हमको ये वाले प्रोडक्ट के अंदर प्रॉब्लम आ रही है, वो आपका डायरेक्ट रिटर्न नहीं करेंगे। यहाँ पर कुछ जो रिटर्न पॉलिसी होती हैं जिनके पर नॉट अलॉटेड लिखा होता है, जो कि वापसी के योग्य नहीं होती है, उसके ऊपर ऐसा होता है कि उसको यहाँ पर अप्रूवल मिलने में थोड़ा सा टाइम मिल जाता है, क्योंकि जो product non return policy allotted के अंदर आ जाते हैं उनको रिटर्न करने में यहाँ पर कम से कम तीन दिन का टाइम मांगा जाता है, क्योंकि तीन दिन के अंदर अंदर उसकी वेरिफिकेशन होती है, चेकिंग होती है, क्योंकि कहाँ से प्रोडक्ट आया, कहाँ पर दिक्कत हुई, कहाँ पर आपको कैसे कैसे किस प्रकार आपको डिलीवर्ड किया गया, उसके ऊपर यहाँ पर अच्छे से विचार किया जाता है। एंड सेलर से भी कांटेक्ट किया जाता है कि आपने किस प्रकार उनको प्रोडक्ट भेजा था, उनकी वीडियो क्लिप वगैरह सब चेक किए जाते हैं। जब उनका यहाँ पर सारे के सारे सबूत उनके पास पुख्ते आ जाते हैं तो वो आपको यहाँ पर एक मेल के ज़रिए या आपके जो flipkart के अकाउंट होता है उसी के अंदर माई ऑर्डर के सेक्शन में आपको बता दिया जाता है कि प्रोडक्ट रिटर्न अप्रूव्ड, तो अप्रूव्ड बता दिया जाता है। तो आपका यहाँ पर कुछ ही दिनों के अंदर यहाँ पर जो पिकअप बॉय होता है वो आपका पिकअप कर लेता है। पिकअप करने के बाद आपको यहाँ पर रिफंड जो आपके बैंक अकाउंट में ओरिजिनल, यहाँ पर पहला रीज़न है इनको यहाँ पर ओरिजिनल पेमेंट मोड ही नहीं कईयों को पता। तो ओरिजिनल पेमेंट मोड का मतलब मैं आपको इसी वीडियो के अंदर ही बता देता हूँ, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में नहीं बताने वाला, इसी के अंदर बता देता हूँ। तो यहाँ पर होने का मतलब ये है कि आपको मान के चलिए आपने यहाँ पर डेबिट कार्ड प्लस यूपीआई से किया है तो आधा यूपीआई के अंदर जाएगा, आधा यहाँ पर आपका डेबिट कार्ड के अंदर जाता है। सपोज आपका यहाँ पर बैंक से आपने पूरा का पूरा पेमेंट किया है तो आपका बैंक अकाउंट के ही अंदर चला जाएगा। जैसे कि अगर आपने यहाँ पर गिफ्ट कार्ड से किया है एंड यहाँ पर किया है डेबिट कार्ड से, तो आपका यहाँ पर आधा डेबिट कार्ड के अंदर चला जाएगा एंड आधा जो आपका गिफ्ट कार्ड के। बट अगर आप सोचते हैं कि हम जो गिफ्ट कार्ड का बैलेंस है उसको हम बैंक में ट्रांसफ़र ले लें, बट ये नहीं कर सकते। बट अगर आप सोचते हैं कि हम बैंक का बैलेंस हम अपने गिफ्ट कार्ड के अंदर ले लें तो वो कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो उसकी वैलिडिटी होती है वो एक साल की होती है। तो यहाँ पर कस्टमर के जो उनका या flipkart का ये तो बेनिफिट ही होगा ना, इसलिए यहाँ पर वो आपको लालच देती है कि आप इसके अंदर ही पैसा ले लीजिए, क्योंकि उसकी वैलिडिटी एक साल की होती है। यदि आप एक साल तक उसको नहीं मैनेज कर पाते हैं तो यहाँ पर वो एक्सपायर माना जाता है। तो यहाँ पर आपको ये गलती नहीं करनी, आपको यहाँ पर गिफ्ट कार्ड के अंदर बिल्कुल भी कतई नहीं लेना है एंड आपको अपने बैंक में ही रख, क्योंकि बैंक वाले जो बैलेंस होते हैं उसकी कोई भी एक्सपायरी डेट नहीं होती, अनलिमिटेड ज़िंदगी भर के लिए होता है। तो यही बातें आपको ध्यान देनी होती है। और आपको यहाँ पर कस्टमर केयर से कॉन्टैक्ट करना है, उनको बताना है कि हमको प्रोडक्ट डैमेज मिला है, हमको यहाँ पर एक्सपायरी डेट में मिला है, हमको यहाँ पर अच्छे से प्रोडक्ट पे पैकिंग नहीं मिली है, हमको कुछ भी ऐसा रीज़न आपको बताना है कि उनको सचमुच में लगे आपकी रीज़न बना दिया जाए। तो यही आपको ध्यान रखना है और कोई बात नहीं फ्रेंड। और इसी के साथ करते हैं वीडियो को समाप्त, तब तक ले फ्रेंड रखे रखा। ओके फ्रेंड, बाय।